एकुमकार, सत्नाम, कर्तापुरत, निर्पो, निर्वैर, अकाल मुरत, अजुनी, सैभभंग, गुर्परसाद, जप, आज सच, जुगाद सच, है भी सच, नानक होसी भी सच, वाईग्वी जी का खाल्सा, वाईग्वी जी की फत्र, यह आपके लिए question लिखा हुआ है, और इसमें आपको चार चीज़े निकालने हैं, standard deviation, variance, coefficient of standard deviation, coefficient of variation, so इन चार चीज़ों को हम इस वीडियो में निकालना सिखाएंगे आपको, so यह data दिया question का, सबसे पहले तो data को आप इस vertical form में लिखेंगे, class, 10 to 19, 20 to 29, 30 to 39, 40 to 49, then 50 to 59, यह data दे रखा है, मैंने इस data को इस format में लिख दिया, vertical format में, फिर मेंको frequency दे रखी है, पर यह data जो उनसा है, यह मेरे पास exclusive series है, मिलको इसको convert करना होगा, inclusive series में, means, यह दोनों चीज़े हमारी same होनी चाहिए, तो यह दोनों चीज़ों को same करने के लिए, पहले देखते हैं difference कितना है, 20 और 19 में, 1 का difference है, 1 को 2 के साथ divide करा, 0.5 आया, so starting वालों में से 0.5 minus कर देंगे, बाद वालों में से 0.5 plus कर देंगे, तो 10 में से 0.5 करा, minus, 19 में 0.5 plus करा, फिर 20 में से 0.5 minus करा, starting वालों में से 0.5 minus कर देंगे, बाद वालों में 0.5 plus कर देंगे, 30 में से 0.5 minus करा, फिर 39 में 0.5 plus कर दिया, 40 में 0.5 minus करा, 49 में 0.5 plus कर दिया, 50 में 0.5 minus करा, और 59 में 0.5 plus कर दिया, यह class हो गई है, हम इसको नहीं अब यूज़ करेंगे इसको यूज़ करके सारा क्वेशन सांच करेंगे फिर आपके पास फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी है क्वेशन में 4, 5, 6, 2, and 3 सबसे पहले हम निकाल लेंगे x x निकलेगा इनकी middle value सबसे पहले हम x निकालने वाले इनकी middle value उसको x का जाएगा सो ये x हो गया 9.5 और 19.5 की middle value निकलेगी इन दोनों को plus करतें divided by 2 करतें सो मेरे पास 14.5 आगया फिर 24.5 आगया इन दोनों की middle value इनको plus करतें divided by 2 करतें 34.5 आगया middle value मैंने x कह दिया इसको यानि मैंने plus करा divided by 2 करा मेरे पास आरी ये middle value 44.5 फिर इसको plus करा divided by 2 करा मेरे पास middle value आरी है 54.5 ये x हो गया अग x निकालने के बाद हमारा अगला काम होगा d निकालने इसको d निकलता है x minus 8 आप a इनके center वाली वाली center में क्या आ रहा है देखो 34.5 चाहिए 24.5 जिसको मर्जी ले ले बस starting and end वालों को मत ये लीजिए अगर मैं 34.5 को ये ले के करता हूँ तो भी कोई problem नहीं है 24.5 को ये ले के करता हूँ तो भी कोई problem नहीं है 44.5 को ये ले लो तो भी कोई problem नहीं है तो मैं इस question में ए ले रहा हूँ 24.5 को इसको ए ले लिए आप 34.5 को भी ये ले सकते हैं आप 44.5 को भी ये ले सकते हैं तो D is equal to X minus A यानि 14.5 माइनस 24.5 फिर 24.5 माइनस 24.5 फिर 34.5 माइनस 24.5 फिर 44.5 माइनस 24.5 फिर 54.5 माइनस 24.5 यहां से मेरे पास D निकल जाएगा और इनको प्लस माइनस करके आ रहा है मेरे पास minus 10 यहां पे आ रहा है 0 plus 10 यहां पे 20 फिर यहां पे 30 यह D आ जाएगा मैं इसको step deviation से करना जाता हूँ क्योंगी सारे D एक ही time stable पर आ रहा है सारा D मेरा 10 के time stable पर आ रहा है तो मैंने क्या करना है इस सारे D को 10 के साथ डिवाइड करके D निकाल दे रहा है standard deviation वेगरा यह चीज़े निकाल नहीं हो तो आप D का square निकाल दे तो minus 1 का square plus 10149 यह D डश का square आ गए इसके बाद आप क्या करेंगे F को पहले D के साथ multiply करेंगे फिर F को D के square के साथ multiply करेंगे यह आपको steps बहुत easy है फिर F को पहले F D' से multiply करेंगे फिर F को D' के square के साथ multiply करेंगे frequency 4 4 को पहले D' के साथ means 4 into minus 1 minus 4 5 into 0 that is 0 6 into 1 that is 6 2 into 2 that is 4 then 3 into 3 that is 9 यह F into D' हो गया फिर F को D' के square के साथ multiply करेंगे so 4 into D' का square 1 4 फिर 5 into 0 0 6 into D' का square 1 6 फिर 2 into 4 that is 8 then 3 into 9 that is 27 यह मेरे पास F D' का square हो गया अब मैं standard deviation निकाल नहुंगा standard deviation के लिए आप total कर ले एक तो F का total कर ले इसका total नहीं चार्ट में पंदरा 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 तीन अठारा और बीस यह मेरे पास F 20 आ गया तिर उसके पाद F D' का total कर लेंगे formula होता है क्योंकि हमने step deviation method लगाया क्योंकि यहां पर D' निकाल रहा है D' जहां पर लगता हुसे step deviation method कहते है step deviation method से हम कर रहे है standard deviation step deviation method तो sigma lowercase sigma यह हमारे पास standard deviation का symbol होता है F D' दा स्केर अपॉन सिग्मा एफ माइनस सिग्मा एफ डी डैश अपॉन सिग्मा एफ दा होल स्केर स्केर रूट दे बार सी स्केर रूट धे बार सी कि स्वाषी वैल्यू सिग्मा एक डी डैश दस्केर किन आया 45 एथे 45 लिखता है सिग्मा एफ, एफ डा टूटल कि पंदरा सी एफ डी डैश इंदा टोटल 15 सी एफ डी डैश अपॉन सिक्मा एफ ड़ा 20 सी एंदा होल सिग्यर सी मतलब आपका इंड था एंड रहा हुआ है आसी जी नुट टन विवाइल करा चाहिगा न हारे असे इसलिए थे टन लिकृताओ सो श्रग में परकेश सिंगर flora सिंगा सिह मपिस्ग मां उंने हैं सिंगलेग आथारमल बीक पार में निन डीमिट आप हरे होग कर रंगे शिल के संथ इन्गलिष आप्र ने इससे एसे पर के सिस्गल अलफा कटगा, लोगर केसिस दिस, इस सिग्मा, देने सिग्मा अपने कुल जिडा होने नुट सॉल्ट करांगी, साथ एकुल चेंडर डेशन आदा हैगा, नुट सॉल्ट विगयरा करके 12.99, इस चेंडर डेशन हो गया, फिर चेंडर डेशन दा स्केर इस कॉल्ड बेरियंस, क्छिर भी पार्थ बेरियंस, वेरियंस इस सेंडर डेशन दा स्केर 12.99, मान दा स्केर इस वोट बेरियंस, 12.99, 2.89, स्केर करांगे, इस त महींदा बेरियंस होगा, इस 168.74 इस भी बेरियंस, डिसकवर कर या सी आरे फिशर नम दे नम दे एकॉनमिस्ट ने, R.A. Fischer नाम दे कॉनमे सने 1913 दे तो यार रखना फिर C पाठ है coefficient of standard deviation अगरा पाठ है coefficient of standard deviation coefficient of standard deviation C part is coefficient of standard deviation coefficient of standard deviation निलता तोड़ा स्टेंडर्ड डिवाइडिड बाए मीन कलना तो स्टेंडर्ड डिविएशन दा निकल जो के 12.99 पुर मीन कड़ना अपना हले पे है ऐसी मीन कड़ना वांगे मीन कड़ना वाइटे सिखा रेना मीन कितना निकलेगा a plus sigma fd dash upon sigma f into c a की लियास ही अपे देखो a was 24.5 sigma fd dash की सी 15 sigma f to the total की 20 इन्हों प्लस-माइनस करके सॉल करके 32 तो मीन आरेया तो अडेकोल 32 तो फिल कर दोगे coefficient of standard deviation आजाएगा that is 0.406 so coefficient of standard deviation था हो गया नहीं coefficient of variation चौत्था पार्ट है फूर्थ पार्ट है दी पार्ट है coefficient of variation कर दो है so coefficient of variation is calculated as standard deviation upon mean इंटो 100 so तो आणा coefficient of standard deviation इंटो 100 नी इंगा सी but coefficient of variation चे इंटो 100 नी फार्ट है so standard deviation is 12.99 upon 32 इंटो 100 साथ इकोले नो सॉल्व करके आ रहे है 40.6% यहते पास इंटो 100 कर रहे है so इनो सॉल्व करके 40.6% आ रहे है that's it